यहाँ पर गाईज आपके लिए हनुमान जी का अर्जिन्ट मेसेज आया है आपसे काड़ों के द्वारा वो एक बात संदिश देना चाहते हैं कुछ कहना चाहते हैं आप सुन सकते हैं कि आपके लाइफ के अंदर बहुत भीर सारे ऐसे लोग भरे हुए हैं जो आपको धोखा देनी की कोशिस कर रहे हैं आपको परिशान करने की कोशिस कर रहे हैं आपको नीचा गिराने की कोशिस कर रहे हैं यारी आपको बहुत ज़्यादा सत्रू लोग जो हैं आपके लाइफ में बहुत धेर सारे हैं आपके हेटर्स बहुत ज़्यादा हैं जिनके कारण आपको ब प्रूहों लोगों से इन हेटर से आप बिल्कुल दूरी बना ले जल्द से जल्द जितना आप इसे दूर हो जाएंगे आपके लाइफ में उतने ही अच्छे गुरों की प्राप्ती होगी अच्छे कामों की प्राप्ती होगी उन्नती होगा विकास होगा यारी आप धोखे से कही न कही बचे गाईज क्योंकि यहाँ पे आपके जो हिटर्स है आपको बहुती ज़ादा नीचे गुराने की कोशिस कर रहे हैं और हनुमान जी है उनको रोकने की कोशिस कर रहे हैं तो आप खुदी समझ जाएए कि आपके लाइप में कितने सत्रू है गाईज मेल भी हो सकते फीमेल भी हो सकते जो आपको बहुती ज़ादा परिशान करने की कोशिस कर रहे हैं और हनुमान जी आपको बहुत ज़ादा बचाने की कोशिस कर रहे हैं तो यहाँ पर हनुमान जी को आप फैंक्यू बोल सकते हैं और दूसरा काड़ आया है गाईज की किसी इस्त्री या पूरूष के द्वारा आपके ऊपर कोई न कोई तंत्र मंत्र या टोना टोटका कराया गया है आपके बुद्धी को बांद कर रखा गया है यहाँ पर आपको किसी भी काम में गाइस मन नहीं लगता होगा आपको बहुत जादा समझ में नहीं आता होगा मुझे क्या करना है क्या नहीं करना होगा रातों को नीद नहीं आ रही होगी आप बहुत जादा चिंतित रहते होगे आपका किसी काम में मन नहीं लग रहा होगा आला से आ रहा कुछ न कुछ बीमारी लगी रहती है यह सब चीजें आपके मतलब लाइप में हो रही है तो कहीं न कहीं आप तंत्र मल्द से इफेक्ट है यह सब आपको लच्छन दिखाई दे रहें तो आपके उपर जरूर से जरूर बाधा की गई है नजर दोस रखा गया या फिर को यह स जादू टोना किया गया है जिससे की आप हेल्थ भी इस उठा रहे है उन्नती प्रगती भी आपकी कम हो रही है सकसेजों सफलता भी कम मिल रही है गया ऐसे लच्छन है तो आप समझ जाए कि आपके उपर कुछ न कुछ नजर दोस है इसको दूर करने के लिए गया आप दूर दूर करेंगे और यह रीडिंग जो है हनुमान जी का ही हो रहा है तो आप हनुमान जी से कहीं न कहीं प्रातना करें हनुमान जी के मंत्रों का जाब करें हनुमान जी के सरण में जाएंगे तो आपको भारी लाव मिलेगा और यह जो आपके उपर किया कराया है जो सा राहत मिलने में बहुत ज्यादा सहायता मिलेगा आपको इन तकलीफों से दूर होने में गाईज और ये धीरे धीरे ठीक होगा बहुत अचानक नहीं ठीक होगा आप हनुमान जी के सरण में जाएंगे तो आपका ये संगर्स तकलीफ दूर और ये जो नजर दोस है जरूर स हसते रहिए मुस्कुराते रहिए अपने लाइफ में सकसे जो सफलता पाते रहिए हनुमान जी के क्रिपा पर बरस दी रहे